Hello students, welcome to City Online Classes. This is Anjuly singh and I am teaching you Managing Human Resources Semester 4, Unit 4 and Lecture 9. तो आज का टॉपिक हमारा क्या है? theories of wages determination. जो हमारा लास्ट लेक्चर था उसमें हम लोगों ने क्या था, जो हमारी वेज थी एंड सैलरी थी उनके बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। एंड सैलरी को किस तरह से जो है डिटर्मिनेट किया जाता है, कौन-कौन से फैक्टर्स उन्हें अफेक्ट करते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें हम लोगों ने हमारा जो लास्ट लेक्चर था उसमें डिस्कस किया था। सो, आज का जो हमारा लेक्चर इसमें हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, हमारी थ्योरीज, ठीक है। जो डिफरेंट टाइप्स की थ्योरीज है आपकी वेजेस की, उन्हें हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। So theories of wage determination. Determination of wages is a quite difficult task, ठीक है। अगर हम वेजेस को डिटरमाइन करने की बात करें तो क्या है, ये आपका एक डिफ़िकल्ट टास्क है, ठीक है। क्योंकि भाई आपका जो वेजेस है उसे डिसाइड करना इतना इजी तो है नहीं, क्योंकि इस टाइप का वेजेस क्या होता है कि एक ऐसा वेज, वेज स्ट्रक्चर डिसाइड करना जिससे क्या हो कि जो आप जो ऑर्गेनाइजेशन है वो भी सेटिस्फाइड हो, ठीक है, उससे भी किसी भी तरह की डिफ़िकल्टी ना हो उस उस वेज को पे करने में, और आपका क्या है, और आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं वो भी सेटिस्फाइड हो, उन्हें भी किसी भी तरह का डिससेटिस्फैक्शन ना हो, ठीक है। उन्हें ये ना लगे कि उनका क्या है, जो उनको वेजेस प्रोवाइड की जा रही है वो फेयर वेज नहीं है, ठीक है। उन्हें ये ना लगे कि उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। तो इसलिए क्या है, जो वेजेस डिसाइड करना होता है वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट टास्क होता है। तो इसकी कुछ थ्योरीज हैं जिसमें फर्स्ट आपका है दैट इज सबसिस्टेंस थ्योरी। आपकी फर्स्ट थ्योरी कौन सी है, सबसिस्टेंस, ठीक है, जिसको जीवन निर्वाह भी बोलते हैं। एंड दूसरा आपका है मार्जिनल प्रोडक्टिविटी थ्योरी है। एंड थर्ड वन इज आपकी wage fund theory. And fourth आपका है मॉडर्न theories of wages है, ठीक है। तो हम अभी एक एक करके जितनी भी थ्योरीज हैं हम उन्हें डिस्कस करेंगे, ठीक है। उनके जो मेन मेन एलिमेंट्स हैं, मेन मेन जो पॉइंट्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे क्या होती है ये। तो अगर हम बात करें किसकी, आपकी सबसिस्टेंस, सबसिस्टेंस थ्योरी की, जो आपकी फर्स्ट थ्योरी है वेज डिटर्मिनेशन की, वो हमारी कौन सी है, सबसिस्टेंस थ्योरी है। तो this theory was propounded by an English economist Ricardo, ठीक है। ये जो आपकी सबसिस्टेंस थ्योरी थी उसको किसने दिया था, एक इंग्लिश इकोनॉमिस्ट थे जिनका नाम था डेविड रिकार्डो, ठीक है। ये कौन थे, एक इंग्लिश इकोनॉमिस्ट थे जिनका नाम था डेविड रिकार्डो। उन्होंने ये थ्योरी दी थी, ठीक है। कब दी थी, ये 1772 एंड 1823 में ये थ्योरी दी थी, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो सबसिस्टेंस थ्योरी है वो कब आई थी और उसको किसने दी थी, ठीक है, क्योंकि इससे आपके क्वेश्चंस पुट होते हैं।
So he viewed that the total amount available for wages was fixed and its distribution provided a subsistence wage to all the workers employed in the industry है। तो उनका ये मानना था कि जो टोटल अमाउंट है, ठीक है, वेजेस के लिए जो अवेलेबल है वो पहले से क्या होता है, फिक्स्ड होता है। उनका ये मानना था कि जो टोटल अमाउंट है वेजेस के लिए जो अवेलेबल है वो क्या है, वो पहले से फिक्स्ड होता है और उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वर्कर्स के बीच में वो इस तरह से होता है कि वो अपना जो सबसिस्टेंस है, ठीक है, जो जो उनका सब मतलब जो उनका जो उनको वेज मिले वो सबसिस्टेंस वेज मिले, मीन्स कि इतनी वेज तो उन्हें एटलीस्ट प्रोवाइड की जाए जिससे कि वो जो अपनी लाइफ है उसे वो जी सके, ठीक है, मतलब अपना जीवन जो है उसे वो यापन कर सके, अपना जीवन निर्वाह कर सके। It's mean कि जो उनकी नेसेसिटी की चीज़ें हैं, ठीक है, वो उसे क्या कर सके, फुलफिल कर सके। If real wages rose above the subsistence level, there would be increased in populations to exert pressure on wages and force them to come down to the subsistence level. अब इनका कहना था कि जो जो आपकी इकोनॉमी है, ठीक है, वहाँ पे जो वेजेस हैं वो हमेशा कौन सी वेजेस मिलती है, सबसिस्टेंस वेजेस ही मिलती है। ऐसा क्यों? क्योंकि इनका कहना था कि अगर बाय या चांस क्या होता है कि आपकी जो वेजेस होती है, ठीक है, अगर बाय या चांस जो रियल वेजेस है वो सबसिस्टेंस लेवल के ऊपर चली जाती है, ठीक है, बाय चांस क्या हुआ, जो रियल वेजेस है वो क्या हुई, जो एक सबसिस्टेंस लेवल है उसके ऊपर चली जाती है, ठीक है, तो बहुत सारे क्या हैं जो लोग होंगे, ठीक है, बहुत सारे क्या होंगे जो वर्कर होंगे वो क्या करने लग जाएँगे, वो जो है वो भी अट्रैक्ट होने लग जाएँगे, ठीक है, वो क्या होंगे, वो अट्रैक्ट होने लग जाएँगे उस उस ऑर्गेनाइजेशन की तरफ, है ना, बहुत सारे वर्कर वहाँ पे आने लग जाएँगे। तो जब ज़्यादा वर्कर एम्प्लॉयड हो जाएँगे तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, जैसे दो लोगों को ही जहाँ वेज देनी थी तो अब चार लोगों को देनी है तो वेज वेज तो उतनी ही है, तो वो क्या हो जाएगी, ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, वापस से सबसिस्टेंस लेवल पे आ जाएगी, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि इनके अकॉर्डिंग क्या है कि हमेशा क्या होता है इकॉनमी में जो वेजेस का है वो क्या है, सबसिस्टेंस लेवल ही होती है। तो ये जो थ्योरी थी आपकी, this theory is highly influenced by the population theory of Malthus है। तो कि यहाँ पे पॉपुलेशन की बात की गई है, तो ये जो थ्योरी है आपकी ये वो हाईली इन्फ्लुएंस्ड है, प्रभावित है किसके, जो आपकी पॉपुलेशन थ्योरी किसकी थी, माल्थस की। सो I hope आपको अपनी फर्स्ट थ्योरी जो है वो समझ आ गई होगी, आप में इसको कोई डाउट नहीं होगा। जो हमारा नेक्स्ट थ्योरी है, ठीक है, नेक्स्ट थ्योरी की अगर हम बात करें that is marginal productivity theory. जो नेक्स्ट थ्योरी हमारी वो क्या है, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी थ्योरी है, तो ये क्या कहती है, this theory takes into account demand, supply and competition as the main regulation of the wages है, ठीक है। तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है कि जो मेन रेगुलेटर्स हैं वो कौन है, जो मेन रेगुलेटर्स हैं वो आपके डिमांड, सप्लाई एंड कंपटीशन है, ठीक है। जो मार्केट में आपके जिस भी तरह का डिमांड है, जिस भी तरह की सप्लाई है एंड जैसा भी कंपटीशन एग्जिस्ट कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो आपके वेजेस हैं वो क्या होते हैं, वो डिसाइड होती हैं। तो the, the theory postulates that any industry would go on employing additional labour so long as it pays to employ them है, ठीक है। तो कह रहे हैं ये थ्योरी कह रही है कि ये थ्योरी पोस्टुलेट करेगी कोई भी इंडस्ट्री, ठीक है, कोई भी इंडस्ट्री, अ, किसी भी, अ, अगर वो कोई भी एक्स्ट्रा, अ, जो है लेबर को एम्प्लॉय कर रही होती है, ठीक है, कोई भी इंडस्ट्री है अगर वो किसी एक्स्ट्रा लेबर को एम्प्लॉय कर रही होती है तो वो तब तक उसे एम्प्लॉय करती है जब तक क्या है कि वो इस लायक होगी कि वो उन्हें पे कर पा रही, ठीक है। आप तब ऑब्वियस सी बात है ना, आप भी किसी भी वर्कर को अपने यहाँ पे, किसी भी एम्प्लॉय को तब तक अपने यहाँ पे रखेंगे अपने ऑर्गेनाइजेशन में जब तक आप उसे पे करने के, पे करने की एबिलिटी आपके पास में होगी, ठीक है। So meaning the addition of labour must result in increase of production है। अब इनका कहना है कि अगर क्या है जो लेबर होंगे वो इंक्रीज तभी होंगे जब आपका जो प्रोडक्शन होगा वो भी इंक्रीज हो रहा होगा, ठीक है। मीन्स अगर आपकी डिमांड इंक्रीज होगी तो ही आप क्या करेंगे, आपके जो लेबर होंगे आप उन्हें इंक्रीज करेंगे। तो finally after a certain point additional employment will become counter productive है, ठीक है। नेक्स्ट आपकी जो थ्योरी थी वो क्या है, आपकी वेज फंड थ्योरी है, ठीक है। ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है जो कि आपकी क्या है, वेज फंड थ्योरी है। तो to overcome the weakness of subsistence theory, ठीक है, जो आपकी सबसिस्टेंस थ्योरी थी उसकी जो भी वीकनेस थी, ठीक है, उसको ओवरकम करने के लिए आपकी न्यू थ्योरी आई, that is आपकी वेज फंड थ्योरी आई, ठीक है। जो आपके ओवर, जो आपके सबसिस्टेंस थ्योरी के वीकनेस थे उनको ओवरकम करने के लिए न्यू थ्योरी एग्जिस्टेंस में आई, that is wage fund theory. तो according to this theory a fixed amount of wage fund is available for distribution at any one time and the level of wages depends on its equitable distribution according to the price of labour है। तो वेज फंड की बात करते हैं तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है कि जो वेजेस हैं वो पहले से फिक्स्ड है, ठीक है। आपका क्या है, एक अलग से वेज के लिए क्या कर दिया गया है, फंड बना दिया गया है और उस फंड के अकॉर्डिंग ही आप क्या करेंगे, अपने लेबर को जो है वो एम्प्लॉय करेंगे, ठीक है। क्या क्या दिया गया है इसमें कि आपका जो वेज है वो क्या है, वो वेज के लिए अलग से फंड बनाया गया है और उस फंड के अकॉर्डिंग ही क्या करेंगे आप, जो आपके लेबर हैं उनको आप अप-, जो है एम्प्लॉय करेंगे और उस फंड के ऊपर ही डिपेंड करता है कि आप कितना उन्हें पे करने वाले हैं। If in any one industry the wages of workers rose above the available amount of fund, Other would be attracted to the industry and as the supply of workers grew large, the wages would come down. Consequently, wage would be maintained and uniform level. ठीक है, बाय ये चांस क्या होता है कि आपका फंड जैसे ही इंक्रीज हो जाता है तो आपका वेज लेवल भी इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, मैं तो क्या होगा कि फिर बहुत सारे लोग क्या हो जाएँगे, आपकी इंडस्ट्री आपके ऑर्गेनाइजेशन की तरफ क्या हो जाएँगे, अट्रैक्ट होने लग जाएँगे। अब जो आपके पास खूब सारे वर्कर्स आ जाएँगे, ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा, आपको फिर सबको पे करना है, तो आपका जो फंड है वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। फिर क्या है, जो वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, वो मेंटेन कर लेगा अपना एक यूनिफॉर्म लेवल। नेक्स्ट आपका जो है वो क्या है हमारा, that is modern theories of wages है। ठीक है, तो मॉडर्न theories की अगर हम बात करें तो a few modern theories have also been developed which postulate the wages are governed on the one hand by the laws of demand and supply, on the other hand by the various external factors and concentrated. ठीक है, तो बहुत टाइम के साथ में क्या हुआ, बहुत सारी जो मॉडर्न theories थी वो जनरेट हुई और उन्होंने बोला, उन्होंने बहुत सारी मॉडर्न theories थी वो डेवलप हुई और उनके अकॉर्डिंग क्या था कि जो वेजेस है वो गवर्न होती है एक साइड तो किसके थ्रू गवर्न होती है, जो आपके डिमांड एंड सप्लाई का जो लॉ है उसके थ्रू गवर्न होती है। एंड दूसरा हम देखें तो वो क्या है, और जो बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स के एक्सटर्नल फैक्टर्स है आपके इकोनॉमी में उसके थ्रू भी क्या है वो गवर्न होती है। So the traditional theories referred to so far can be said to essentially individualistic. They did not take note for workers participation and collective bargaining है। तो अभी जो आपने बाकी की जो तीन theories थी वो हम लोगों ने जो डिस्कस की अभी इससे पहले, तो उसमें कहीं भी वर्कर्स की बात नहीं की गई थी। ठीक है, वहाँ पे जो भी वेज डिसाइड हो रही थी उसमें आपने देखा कि कहीं भी वर्कर की पार्टिसिपेशन की बात नहीं हुई थी। ठीक है, जो वेज डिसाइड हो रही थी वो ऑटोमेटिक किसके थ्रू डिसाइड हो रही थी, जो ऑर्गेनाइजेशन था वो डिसाइड कर रहा था। ठीक है, तो the present day theories have to take note on the emergence of these new factors. Perhaps the most decisive factor is the bargaining power the parties involved in wage negotiation है। ठीक है, तो आपका क्या था, जो प्रेजेंट डे की theories आई, जो अभी जो मॉडर्न theories आई उसमें क्या था, ये जो फैक्टर्स थे वो उसमें बहुत सारे फैक्टर्स को इंक्रीज इंक्लूड किया गया। उसमें सबसे मेन जो फैक्टर था वो क्या था, बार्गेनिंग पावर। ठीक है, जो मेन फैक्टर था वो क्या था, बार्गेनिंग पावर, उसको इंक्लूड किया गया। ठीक है, as a result of the influence and the bargaining power of institution like the modern trade unions. जैसे आपके क्या हो गए, मॉडर्न ट्रेड यूनियंस हो गए, तो आपको पता है कि जितना स्ट्रांग आपका ट्रेड यूनियंस होता है उतनी ही ज़्यादा क्या है आपकी जो बार्गेनिंग पावर होती है वो भी स्ट्रांग होती है।
और उतने ही भी चांसेस होते हैं कि जो आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो लेबर्स हैं, उनका किसी भी तरह से एक्सप्लॉयटेशन नहीं होगा और वो हाई वेजेस को क्या कर पाएँगे, जो है कलेक्ट कर पाएँगे। तो the pressure of trade unions make it obligatory on the industry to introduce modern technology and improved methods of operations to earn higher margins and to cope with higher wage cost है, ठीक है। तो जो प्रेशर था किसका, ट्रेड यूनियन का, जिसकी वजह से क्या हुआ, जो ऑर्गेनाइजेशंस थे उनको क्या करना पड़ा, उनको ये उनको जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी थी उसे इंट्रोड्यूस करनी पड़ी और डिफरेंट टाइप्स के जो इम्प्रूव्ड मेथड्स थे उन्हें यूज़ करना पड़ा, जिससे कि क्या हो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस कर सकें और उसके साथ में जो हायर वेज है वो लोगों को मिल सके। तो apart from the financial position of the industry, other factors also influence the rates and level of wages है। तो अगर हम इंडस्ट्री की जो फाइनेंशियल पोजीशन है और भी डिफरेंट चीज़ें हैं उनके अलावा भी बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि क्या है, इंडस्ट्री की जो जो वेजेस लेवल है उसको क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं। So system of wage payments की अगर हम बात करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, that is system of wage payment, ठीक है। तो जो वेज पेमेंट है का है, है उसके कौन कौन से सिस्टम है, किसके थ्रू जो वेज पेमेंट है वो फॉलो होता है, मतलब कौन कौन से सिस्टम को जो है वेज पेमेंट में फॉलो किया जाता है। तो there are essentially two major system of wage plan है। First system is related to time and other system related to output, quality and quantity of output है, ठीक है। तो एसेंशियली अगर हम बात करें तो जो सिस्टम्स की, तो वेज प्लान्स के कितने सिस्टम है, टू मेजर सिस्टम है, ठीक है। जिसमें आपका जो फर्स्ट सिस्टम है वो किससे रिलेटेड है, आपका टाइम से रिलेटेड है, ठीक है। अगर दूसरा सिस्टम आपका किससे रिलेटेड है, आउटपुट से एंड क्वांटिटी एंड क्वालिटी से, ठीक है। तो अगर हम बात करें आपकी सिंपल वर्ड में तो आपका क्या है कि जो आपके जो आपके वे जो वेज पेमेंट सिस्टम है उससे बेसिकली टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। फर्स्ट वन आपका क्या है, टाइम बेसिस पे, सेकंड आपका क्या है, that is quality and output है। The former system is usually referred to as day work और time and wage system and the latter is composed of incentive plans और पेमेंट बाय रिजल्ट्स है, ठीक है। तो जो आपका फर्स्ट सिस्टम है उसे जनरली क्या बोलते हैं, डे वर्क के नाम से भी जाना जाता है और टाइम एंड वेज सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो आपका क्या था, आपका जो फर्स्ट है जो कि टाइम से रिलेटेड था वो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डे वर्क भी बोलते हैं और टाइम एंड वेज सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। एंड जो दूसरा है वो क्या है आपका, उसको हम लोग इंसेंटिव प्लान्स भी बोलते हैं एंड पेमेंट बाय रिजल्ट्स भी बोलते हैं। Under these major systems there are several wage plans है, ठीक है। तो इस सिस्टम में बहुत सारे वेज प्लान्स है जो कि फॉलो होते हैं, of which the following are important and are discussed है, ठीक है। जिसमें फर्स्ट हमारा क्या है, डे और वर्क और टाइम वेज सिस्टम। तो पहला आपका क्या है जो है वो है डे वर्क और टाइम वेज सिस्टम। तो this is one of the oldest system है, ठीक है। ये आपका क्या है, सबसे ओल्डेस्ट सिस्टम है किसका, वेज पेमेंट का, ठीक है। तो this is one of the oldest system of wage payment, ठीक है। In this the worker is paid a definite amount of money for a specific period of work which may be a day, week और month, irrespective of the amount of work he does in that period, ठीक है। तो ये आपका क्या है, ये सबसे ओल्डेस्ट मेथड है आपका वेज पेमेंट का। और इसमें क्या है, जो आपका वर्कर होता है, ठीक है, आपका जो वर्कर होता है उसे एक डेफिनेट अमाउंट जो होता है वो पे किया जाता है, ठीक है। जो वर्कर है उसे क्या है, एक डेफिनेट अमाउंट पे किया जाता है एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए, ठीक है। जैसे आपका क्या है, जैसे कि आपका जो वर्कर है डे के अकॉर्डिंग आप लेबर को जो है दे सकते हैं, ठीक है। आपने क्या किया है, जो आपने लेबर को हायर किया है वो किसके बेस पे अकाउंट किया, डेली बेसिस पे, ठीक है। जैसे कि आप क्या है, बेसिकली हमारे इंडिया में देखें तो हम लोग देखते हैं जो लेबर आते हैं वो क्या वो डेली बेसिस पे होते हैं कि फोर हंड्रेड या फाइव हंड्रेड क्या है उन्हें पर डे के अकॉर्डिंग पे किया जाता है। और सेकेंड वन है आपका वीकली बेसिस हो सकता है और मंथली बेसिस भी हो सकता है, ठीक है। तो this system is simple and can be understood by the employees. तो ये आपका जो सिस्टम होता है वो बहुत सिंपल होता है और इतना सिंपल होता है कि जो एम्प्लॉय होते हैं वो उसे इजीली अंडरस्टैंड कर लेते हैं, ठीक है। उनको पता होता है कि भाई हमको इतने दिन काम करना है और हमको क्या है इसके अकॉर्डिंग हमको पेमेंट मिल जाएगा, ठीक है। और या फिर होता है वर्कर को पता होता है कि भाई हमें क्या है पर डे के अकॉर्डिंग पेमेंट मिलेगा, तो हमारा क्या है एक दिन का क्या है फाइव हंड्रेड या टू हंड्रेड हमको पेमेंट मिलने वाला है। तो ये थोड़ा सा क्या होता है इजी होता है एम्प्लॉयज़ को समझने में। It assures a guaranteed wage to the employees. और क्या है ये अश्योर करता है एम्प्लॉयज़ को एक गारंटीड वेज जो कि उनको मिलनी ही मिलनी है, क्योंकि भाई क्या है उन्हें जो है डे टाइम के अकॉर्डिंग क्या है पे, जो है पे करना है कि आप जितने दिन काम करेंगे आपको उसके अकॉर्डिंग पे किया जाएगा। तो उन्हें क्या है फिक्स होता है कि भाई एम्प्लॉय को पता होता है कि हाँ भाई हम जितने दिन भी काम करेंगे हमें उतनी वेज मिलेगी, गारंटीड होती है। फिर trade unions and employees also prefer this system because it helps to create and maintain the solidarity of the work group है। तो जो आपके जो ट्रेड यूनियंस होते हैं और जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो क्या है, वो इस, इस सिस्टम को प्रेफर करते हैं फॉलो करना। तो there is harmony among the employees. और दूसरा क्या होता है, जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनके बीच में क्या होती है, हारमोनी होती है, समानता होती है। तो where units of output are not distinguishable और measure, this system is most suitable है, ठीक है। तो जहाँ पे क्या है ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे जो यूनिट्स ऑफ आउटपुट होते हैं आप उन्हें अलग-अलग नहीं कर सकते हैं कि आप कितने यूनिट जो है वो प्रोड्यूस हुए हैं, ठीक है। और जो है, और दूसरा क्या होता है कि जो अपने मेज़र नहीं कर सकते हैं आप हर एक पर्टिकुलर यूनिट्स को, तो वहाँ पे क्या है आपका जो ये सिस्टम होता है वो सुटेबल होता है। But this system does not offer any incentive to the worker. लेकिन इस सिस्टम का सीन ये होता है कि इसमें जो वर्कर है उन्हें किसी भी तरह की इंसेंटिव नहीं मिलती, ठीक है। ये सिस्टम वर्कर को किसी भी तरह की इंसेंटिव ऑफर नहीं करता है। Since then employee is paid for his time not output है, क्योंकि यहाँ पे क्या है जो एम्प्लॉय है वो उसको पे किया जा रहा है किस चीज़ के लिए, उसके टाइम के लिए, ना कि उसके आउटपुट के लिए। So there are chances that the employee may waste his time doing nothing and hence, तो यहाँ पे क्या है ये चांसेस होते हैं कि जो एम्प्लॉय है वो अपने टाइम को क्या कर देंगे, वेस्ट कर सकते हैं बिना कोई काम किए। तो he may have to be closely supervise है। तो उसे क्या है, ऐसे जो केसेस होते हैं वहाँ पे क्या है जो एम्प्लॉय हैं उन्हें क्लोजली क्या करना पड़ता है, सुपरवाइज करना पड़ता है। अब हम बात करते हैं कि इसकी आपका जो सेकेंड मेथड था that is payment by result है, ठीक है। जो सेकेंड मेथड है वो आपका क्या है, पेमेंट बाय रिजल्ट की बात हो रही है। यहाँ पे आप जो पेमेंट होगा वो किसके बेसिस पे होगा, रिजल्ट के बेसिस पे होगा। तो there are many different system of wage payment, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, बहुत सारे आपके डिफरेंट सिस्टम है किसके, वेज पेमेंट के, under which the workers earning are related directly to some measurement of work done either by himself or by his group. These are discussed in next topic, ठीक है। अब आप पेमेंट बाय रिजल्ट की बात कर रहे होते हैं तो इसमें जो क्या है, जो पेमेंट, जो वेजेस है, जो वेज का जो पेमेंट हो रहा होता है वो किसके बेस पे होता है, रिजल्ट के बेस पे हो रहा होता है। मीन्स कि जो आपका जो एम्प्लॉय है वो जितना अच्छा प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, जितना अच्छा रिजल्ट होगा उसको पेमेंट भी उतना अच्छा मिलेगा, ठीक है। मान लीजिए क्या है कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में क्या कर दिया गया है, एक जो है रेट है, रेट सेट किया गया है कि आज जो एम्प्लॉयज़ उन्हें होंगे वो जितना भी यूनिट प्रोड्यूस कर रहे होंगे उन्हें यूनिट के अकॉर्डिंग क्या दिया जाएगा, जो है पेमेंट किया जाएगा, ठीक है। मान लीजिए एक यूनिट का रेट कितना दे दिया गया आपका, फिफ्टीन रुपीज़ हो गया। तो अब आप जितने भी यूनिट्स को आप प्रोड्यूस करेंगे आपको उसके अकॉर्डिंग पैसा मिलेगा, ठीक है। तो जो पर्सन ज़्यादा, ऑब्वियसली बात है, आप सोचिए दो एम्प्लॉय हैं, एक एम्प्लॉय ने क्या हुआ टेन यूनिट प्रोड्यूस किया है, दूसरे ने क्या किया ट्वेंटी यूनिट प्रोड्यूस किया है, तो दोनों को सेम रेट से ही मनी मिलने वाली है। तो पता है कि क्या है, एक को कम मिलेगा और एक को ज़्यादा मिलेगा। तो यहाँ पे क्या है आपका रिजल्ट बेसिस पे होता है, ठीक है। और कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशंस में क्या होता है कि एक स्टैंडर्ड सेट कर देते हैं एंड अगर आप उस स्टैंडर्ड को मीट कर रहे होते हैं तो आपको क्या है एक एक्स्ट्रा इंसेंटिव भी मिलता है, ठीक है। तो पेमेंट बाय रिजल्ट का क्या है आपका एक मेन जो मेन आपका जो एडवांटेज होता है वो क्या होता है कि यहाँ पे आपको क्या है इंसेंटिव्स भी अवेलेबल होते हैं। बट अगर हम टाइम के अकॉर्डिंग देखें, पेमेंट जो आपका जो डे वर्क और टाइम वेस्ट सिस्टम है उसमें आपको इंसेंटिव अवेलेबल नहीं होते हैं। सो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हमारा इतना ही है। बाकी के जो इंसेंटिव्स प्लान्स हैं उन्हें हम अपने लेक्चर नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे।
सो I hope आप लोगों को सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी एंड आपको सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। अगर आपको किसी भी पॉइंट्स में डाउट होता है तो आप बाद में पूछ सकते हैं।